Subscribe कीजिए Keyframes Animation Academy channel को ताकि मेरे सारे ट्यूटोरियल्स, टिप्स एंड ट्रिक्स आप तक पहुंच जाए सबसे पहले। सो, ये है i7, इंटेल का i7 twelve generation. आपको ट्वेल्व जनरेशन क्यों लेना चाहिए, भले वो i5 लो, i7 लो, i9 लो, बट ट्वेल्व जनरेशन ही क्यों लेना चाहिए, आज हम डिस्कस करेंगे। So let's get started. So guys, पहले से शुरुआत करेंगे। एक्चुअली इसका जो बनाने का जो तरीका है ना, इंटेल ने पूरी तरह से उसको चेंज कर दिया है और फ्रॉम ग्राउंड अप बोलते हैं ना, पूरा चेंज कर दिया है, क्योंकि टेंथ जनरेशन या इलेवेंथ जनरेशन तक इंटेल AMD से पीछे था। अब मैं एग्री करता हूँ इस चीज़ को, क्योंकि मैं खुद इंटेल को प्रेफरेंस देता हूँ, क्योंकि AMD को मैं ज़्यादा प्रेफरेंस देता नहीं।
अगर आपको ऐसा सिस्टम बनाना है जो आप कंटेंट क्रिएशन के लिए आप इस्तेमाल करना चाहते हो, नीचे स्क्रीन पे नंबर दिया है उस पर आप कॉल कर सकते हो या तो व्हाट्सएप कर सकते हो। आपका पहला मैं रिक्वायरमेंट समझ के लूँगा कि आपका कौन से सॉफ्टवेयर आप यूज़ करना है, आप कौन से सॉफ्टवेयर यूज़ करते हो, उसके हिसाब से मैं डिज़ाइन करूँगा सिस्टम को और फिर सब असेंबल करके टेस्ट करके, बेसिकली टेस्ट करके, मतलब उस उस सॉफ्टवेयर में टेस्ट करके, रेंडरिंग करके फिर मैं आपको शिप करूँगा, ताकि आपके यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम ना आए और आप आसानी से काम कर सको।
बट अगर तुम मार्केट में देखोगे, सब जगह देखोगे तो लोग AMD ही प्रीफर करते हैं, मतलब AMD बोलते हैं, AMD लेते हैं और सब जगह जो इन्फ्लुएंसर्स ये वो भी AMD बोलते हैं। बट मैं बहुत अलग सोच रखता हूँ, क्योंकि मुझे इंटेल में ही प्रॉपर परफॉर्मेंस मिल रहा है और बहुत कुछ अच्छा मिल रहा है। बट अभी वो रही पिछली बात, बट अभी के जो कंपटीशन अगर तुम देखा जा जाओगे तो इंटेल ने पूरी तरह से AMD को धो दिया है, ठीक है। अभी उनके मुकाबले में, अभी के लिए मैं बोल रहा हूँ, अभी के लिए उसमें कोई नहीं है, क्योंकि उसका जो i5 का जो प्रोसेसर है, i5 twelve generation, वो भी उनके AMD के प्रोसेसर को मार गिरा रहा है, प्रोसेसिंग पावर में भी और सब जगह में भी। बट ट्वेल्व जनरेशन में i7 twelve generation और i9 twelve generation basically अपने काम की, बहुत अपने काम की चीज़ है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ, i5 भी अच्छी चीज़ है, बट अगर तुम ये चीज़ लोगे, मतलब ट्वेल्व जनरेशन लोगे, तो इसमें पी कोर और ई कोर ये दोनों अलग हैं। पी कोर मतलब एक्चुअल में अपना जब भी रेंडरिंग चलेगा ना, जो पूरी तरह से परफॉर्मेंस पे ऊपर वो ध्यान देगा पी कोर्स, ओके। और ई कोर्स जो भी तुम्हारा मल्टीटास्किंग होगा, मतलब लेट से तुमने रेंडरिंग में लगाया है तो साइमल्टेनियसली तुम तुम्हारा फोटोशॉप का काम हो या दूसरा 3ds Max का भी काम हो तो भी चल सकता है, क्योंकि मैंने लिटरली तीन 3D Max चलाए हैं, मतलब एक पे रेंडर लगाया है, दूसरे में क्योज वेंटेज के ऊपर रेंडरिंग चल रहा था और तीसरा 3D Max में मैं काम कर रहा था। मतलब इतनी अच्छी तरह से वो सफिशिएंटली मल्टीटास्किंग कर लेता है, जो पहले थोड़ा सा प्रॉब्लम देता था, मतलब थोड़ा सा लैग करता था टेन जनरेशन और नाइन जनरेशन में भी, बट ट्वेल्व जनरेशन में तीन तीन 3D Max चलाओ, दो पे रेंडर लगाओ, एक पे काम करो, तो भी आपको कोई भी लैग नहीं दिखेगा। और मैं अभी दावे के साथ कह सकता हूँ कि now you can't ask for A M D any more. Ryzen तुम नहीं बोल सकते कि तुमको राइजन चाहिए, राइजन से अच्छा, बहुत गुना अच्छा तुमको अभी इंटेल दे रहा है।
और मेरा सजेशन यही रहेगा कि तुम अभी इंटेल के पास ट्वेल्व जनरेशन के हिसाब से जाओ और तुम्हारा अच्छा वर्क स्टेशन बिल्ड करो। So thank you very much, मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।